सो हेलो गैज अब सभी का बहुत बहुत करते हैं फ्रीडेक में तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग किसी भी Android डिवाइस के अंदर HDR प्लास यहाँ पे Xtreme Mode के साथ PUBG को प्ले कर सकते हैं चाहे यहाँ पे आपका डिवाइस HDR and Xtreme Mode support नहीं करता फिर भी दोस्तों यहाँ पे आप लोग कर पाएंगे ओके तो यहाँ पे दोस्तों के बहुत एक simple तरीका है उसको करने का एक दोस्तों यहाँ पे जो कि आप लोग को फाइल मिलेगा जिसको यहाँ पे एक folder का अंदर paste करना है तो फूल इसके regarding दोस्तों यहाँ पे बात करने वाला होते यहाँ वीडियो की बास आप लोग लाइक जरू करना चैनल पे एकर नहीं होंगे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे एक बास आप लोग प्रेस कर लेना यहाँ पे बहुत एक इंपोर्टेंट बात यह है कि आप लोग जो कि बहुत सरा वीडियो मिलेगा यूटूब के अंदर सेम टोपिक में ओके यहाँ पे सेम मेथोड जो कि आप लोग बोला जाएगा उससे पहले जो कि थोड़ा सा आप लोग को दुस्ते आप इंफोर्म य इडियू, इसको जो कि आप लोग एवोइड कर सकते हैं, लेकिन दोस्ते यहाँ पे मैं आप लोग यह भी बतना चाहूंगे, यह दोस्ते मुझे मिला एक इंडोनेसियन गरूप के अंदर, और दोस्ते यहाँ पे मैं कुछ पता करने का ये भी ट्राइ कि यह बेशिकलि यह पे बेन वेगरा होता या फिर नहीं होता है तो guys यहाँ पे उनलों का यही कहना है कि हम लोग इसको जोके season 9 से use कर रहे है अभी तक कोई भी यहाँ पे बेन वेगरा यहां पर सभी Android डिवाइस के अंदर जो की रान कर जाता है तो guys यहां पर मैं जो की अभी दिखाऊंगा आप लोग बेसिकली Realme 2 के अंदर करके तो guys basically जो की Realme 2 as you can see and दोस्तों यहां पर जो की आप लोग यह भी पता है कि इसके अंदर जो की आप लोग का मलता है एक Snapdragon का दोस्तों यहां पर एक low processor and guys यहां पर जो की आप लोग HD plus display भी देखनों का मलता है फिर भी दोस्तों यहां पर जो की एक बर से हम लोग ट्राइ करेंगे इसी के साथ तो guys यहां पर अगर मैं आप लोग अभी फिलाल graphics दिखा हूँ दोस्तों इसके अंदर क्या कुछ अभी फिलाल support करता है तो guys एक बार से हम लोग जाते हैं अभी graphics के अंदर then guys यहां पर यह दिखें दोस्तों यहां पर आप लोग जो की smooth मिलता है balance and guys यहां पर दिखें इसको जोकि एक बार से download कर लेना उसका link जोकि आप लोग नीचे description में मिल जाएगा okay तो guys यहां पर उस वाले file को download करने के बाद एक बार से आप यह दिखें कुछ step के जोकि आप लोग को देखने को मिलेगा एक folder मिलेगा android करके तो इसके अंदर अपर लोग जाना है उसके बाद दूसते हैं पर जोकि आप लोग जाना है data के अंदर okay दोस्ते हैं पर data में आने के बाद दोस्ते हैं पर आप लोग 10 cent का फाइल दिखने को मिल जाएगा तो यहाँ पर जो कि आप लोग कुछ नीचे करके मिलेगा यह दिखे .com.tencent.ig तो इसके अंदर एक बार से जाना है दिन दोस्तों यहाँ पर जो कि आप लोग मिलेगा Files का Option तो Files के अंदर एक बार से हमें चले जाना है तो यहाँ पर UE4 Game के अंदर एक बार से जाना है दिन दोस्तों यहाँ पर एक पर एक लोग एक फोल्डरे मिलेगा दिन दोस्तों यहाँ पर जो कि हमें उसको paste कर देना जो दुस्ते हैं पर copy किये थे हम लोग दुस्ते एक file को तो इसको दुस्ते हैं पर एक बार से paste कर देना आप लोग तो guys यहाँ पर जो कि आप लोग देख सकते हैं देखे enjoy cjzc.ini तो guys इसका जो कि यह फाइल यहाँ पर आ चुका है हो चुका है, तो दुस्ते हैं अभी जो कि चेक करेंगे हम लोग अभी क्या कुछ जो कि support करता है graphics के अंदर तो guys आप जो कि हम लोग जाते है graphics में ok then दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकती है तो guys आप जो कि हम लोग करेंगे अगर दोस्तों आपका डिवाईस यहाँ पर सपोथ करता है only तो सुल्वर टोसरे आपी स्मूथ और बैलास तो नहीं पर जो कि आप λोग इसको maximum SD के अंदर खेलिए ना कि धो स्वेरों अपलोग HDR एंड अलल्टरा-HDR के साथ आप लोग जो के यह दिखिए है हाई फ्रेम रेट गज्ट ऐसे करते हैं यह सेट मैं घृसकी अंदर हैं confirm यह यह कर दिए चुनFit को मैंने खतें को किया है घृसरी में करने कीप अचाइब है हमें यह से कुछ प्रबलम नहीं दिखाँ है और यहां पाद मुझे एक बार से कमें पौनें ड़ाँ ज़िस को करने केके बाद देखने का कुछ अ मलता है, aucunका अगर में पर और आ रहा है तो यह जो संकिते हैं तो दोस्तों यहां पर जो कि आप लोग कुछ स्टैप से आप लोग किसी भी Android डिवाइस के अंदर दोस्ते हैं पर कुछ हाई एक HDR एंड गाई यहां पर अल्टर एजडी आर मोड के साथ भी दोस्ते हैं पर पबजी को प्ले कर सकते हैं तो गाई यहां पर उमिद करता हूं व